जय माता दी। बड़ों को मेरा चरण स्पर्श और छोटों को मेरा प्यार। आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। सोमवती अमावस्या, मौनी अमावस्या मौनी अमावस्या पर क्या-क्या उपाय करने हैं और किस प्रकार करने हैं, इसका क्या फल है, ये सभी मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ और आशा करती हूँ आप सभी ने वो वीडियो देखी भी है, क्योंकि आपके कमेंट्स और लाइक्स बताते हैं कि आप लोगों को वो वीडियो बहुत पसंद आई। मेरे द्वारा दी हुई जानकारी आप लोगों को पसंद आ रही है, इस, इस बात के लिए आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया। लेकिन जो लोग नए जुड़े हैं उनके लिए सोचा थोड़ी और नई जानकारी मैं लेकर आऊँ और जो लोग पुराने हैं उनके लिए भी कुछ अलग सा मैं लेकर आऊँ। 21 जनवरी 2023 को मौनी अमावस्या पर क्या करना है, कहाँ दान करना है, ये तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ, लेकिन ख़ास तौर से फिर से एक रिमाइंडर दे रही हूँ। पीपल की पूजा ज़रूर करनी है, क्योंकि पीपल के वृक्ष की पूजा करने से आपके हर प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं। अगर आपकी जन्म कुंडली में पितृदोष है या काल सर्प दोष है तो आप इस मौनी अमावस्या पर पीपल की पूजा करना ना भूलें, क्योंकि हिंदू धर्म में माघी अमावस्या यानी कि माघ महीने की अमावस्या का बहुत ही खास महत्व होता है। अगर मैं सच बोलूँ तो हर अमावस्या का अपना ही एक महत्व होता है, लेकिन जैसे हम कार्तिक के महीने को बहुत अच्छे से पूजते हैं, वैसे ही माघ का महीना बहुत उत्तम माना जाता है। ये अपने आप में ही एक बहुत चमत्कारी महीना है और साथ में क्योंकि अमावस्या है तो अपने आप में ही एक बहुत चम-, चमत्कारी दिन हो जाता है। इस दिन भगवान शिव और पितरों के साथ साथ श्री हरि विष्णु का भी दिन माना जाता है। इस दिन मौन रहकर स्नान करना चाहिए, यानी स्नान से पूर्व कुछ भी नहीं बोलना चाहिए। स्नान करते समय भी आपको चुप रहकर स्नान करना चाहिए। अगर भगवान का स्मरण करना है आपको, जो लोग नहाते टाइम अपने इष्ट को याद करते हैं तो मन ही मन याद करिए, मुंह से आवाज़ नहीं आनी चाहिए। मौन रहकर ही भगवान का और पितरों का स्मरण करना बहुत ही उत्तम माना जाता है मौनी अमावस्या पर। मौनी का अर्थ ही आप समझ जाइए, मौन रहना, और मुनि से भी है, यानी इस दिन कम बोले और उचित भर बोले, जितना जरूरी हो सिर्फ उतना ही बोले। ऐसा माना जाता है कि मौनी अमावस्या के दिन गंगा स्नान और दान करने से अनजाने में हुए पाप हमारे कट जाते हैं, मिट जाते हैं और कष्टों से हमें मुक्ति मिलती है। साथ ही पितृदोष का भी निवारण होता है। जीवन में सफलता एवं उन्नति पाने के लिए मौनी अमावस्या के दिन दान पुण्य करना लाभकारी होता है। यदि किसी को पितृदोष हो तो ऐसा करने से परिवार में सुख शांति आपके घर में ज़रूर बसती है अगर आप मौनी अमावस्या पर बताए हुए अनुसार दान करते हैं। बाकी अगर आपकी जन्म कुंडली में पितृ ऋण होता है या काल सर्प दोषा है, दोष होता है, तो काल सर्प दोष जैसा कि मैंने कहा बारह तरीके के होते हैं, तो इनकी शांति तो आपको वर्ष में एक बार करानी निश्चय ही होती है। लेकिन ये डिपेंड करता है आपके ग्रहों की स्थिति पर। कुछ काल सर्प दोष में आपको पूजा छः महीने में करानी होती है, कुछ में हो सकता है आपके ग्रहों की स्थिति की वजह से तीन महीने में भी करानी पड़ जाए, और कुछ में क्या पता साल भर कराने के बाद चीज़ें फिर भी आपकी सेटल रहे, बढ़िया रहे। अगर हम पितरों के निमित्त श्राद्ध कर्म नहीं करते हैं तो हमें कई प्रकार की समस्याएं आती हैं। इसके लिए मौनी अमावस्या के दिन स्नान करना, दान करना बहुत ही उत्तम माना गया है। मौनी अमावस्या के दिन ऐसा कुछ करें कि हमारी पूजा और पाठ, दान पुण्य से हमारे पितृ खुश होकर हमें आशीर्वाद दे, जिससे हमारी सुख समृद्धि में वृद्धि होती रहे। तो ऐसा क्या खास कर सकते हैं? पवित्र नदियों में स्नान करना बहुत उत्तम माना जाता है, लेकिन जो लोग नहीं जा सकते हैं उनको घर में ही गंगा जल डालकर अपने नहाने वाले जल में स्नान करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि मौनी अमावस्या के दिन सभी पवित्र नदियां, खासकर फिर से कहूंगी, गंगा नदी में स्नान करने से उत्तम पुण्य फल की प्राप्ति होती है। कहते हैं कि माँ गंगा के जल में भगवान विष्णु का वास होता है, इसीलिए इस दिन गंगा स्नान करने से अश्वमेध यज्ञ करने के समान फल मिलता है। यदि आप किसी तीर्थ स्थान पर नहीं जा सकते हैं तो बहुत ही छोटा सा उपाय, घर पर ही सूर्योदय के पहले स्नान करें। अपने नहाने के पानी में थोड़ा सा गंगा जल मिला लीजिए और स्नान कर लीजिए। इससे पितृ आपके प्रसन्न होते हैं। नहाते टाइम अपने पितरों का स्मरण जरूर करिए। ब्राह्मणों को दान दे, ये बहुत ही उत्तम माना जाता है। मौनी अमावस्या के दिन ज़रूरतमंदों को अन्न का दान, वस्त्र आदि का दान दे, ब्राह्मणों को दान दे, ब्राह्मणों को भोजन कराएं। घर बुलाकर नहीं करा सकते तो ब्राह्मणों के घर जाकर दे आइए। कहा जाता है कि इस दिन जो भी दान हम करते हैं वो सीधा हमारे पूर्वजों, हमारे पितरों को मिल जाता है, जिससे वो प्रसन्न होते हैं और हमारे पितृ दोष का नाश होता है। इस दिन गाय, कुत्ते, चींटी और कौवों को भी भोजन ज़रूर कराना चाहिए, क्योंकि ऐसा कराने से भी आप कई प्रकार के अपने अलग-अलग ग्रहों को अच्छा करते हैं।
पीपल के वृक्ष की पूजा बार बार याद दिला रही हूँ, ज़रूर करिए। मौनी अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ की पूजा करना और ख़ास तौर से उस पर कच्चा दूध चढ़ाना बहुत उत्तम माना जाता है, क्योंकि आप दूध पीपल वृक्ष को जब आप दूध से सींचते हैं तो ये बहुत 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 उत्तम माना जाता है। पितरों को याद करते हुए आप कच्चे दूध से पीपल के वृक्ष को सींचिए। पितरों को याद करते हुए आप पीपल के वृक्ष के नीचे दीपक ज़रूर जलाइए। इससे माँ लक्ष्मी जी की कृपा भी आप सब पर ज़रूर बनी रहेगी, पितृ भी प्रसन्न रहेंगे। अगर आपकी जन्म कुंडली में काल सर्प योग है या फिर पितृ दोष है तो उससे मुक्ति पाने के लिए, मुक्ति से यहाँ मेरा मतलब है कि आप अगर अपनी रेगुलर पूजा नहीं करा पा रहे हैं तो आज मैं आप सबको उपाय जो बता रही हूँ आप इसको करिएगा ज़रूर। आप देखेंगे थोड़े समय के लिए इन दोष से जो आपके काम नहीं बन रहे थे वो ज़रूर बनेंगे। तो आज के दिन पीपल या फिर बरगद के पेड़ की पूजा भी आप कर सकते हैं। सबसे पहले जाकर आप पीपल या बरगद के पेड़ के पास जाइए, उनको हाथ जोड़कर प्रणाम करिए, क्योंकि पीपल के पेड़ में सभी देवी देवताओं का वास होता है। उसके बाद आप आसन पर बैठकर पीपल के जड़ में कच्चा दूध, जिसमें आप थोड़ी सी चीनी मिला सकते हैं, तांबे के पात्र में, स्टील के बर्तन में नहीं, तांबे के लोटे में कच्चा दूध और थोड़ी सी चीनी मिलाकर आप साथ में दही, शहद, थोड़ा सा गंगा जल मिला लीजिए। ये मिलाकर आप कुछ चीनी नहीं है तो गुड़ भी मिला सकते हैं। ये मिलाकर के आप पीपल के वृक्ष में, पीपल की जड़ में चढ़ाइए। उसके बाद शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए। एक जनेऊ लेकर, जनेऊ आज आपको ज़रूर चढ़ाना है पीपल के वृक्ष पर, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा पीपल के वृक्ष पर माँ लक्ष्मी का वास होता है और माँ लक्ष्मी के साथ में प्रभु श्री हरि विष्णु का भी वास होता है। तो ये जनेऊ जो आप चढ़ाएंगे ये आप पीपल पर नहीं, ये आप प्रभु श्री हरि विष्णु को चढ़ा रहे हैं। इसके उपरांत आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना है। 108 बार बैठकर आप 108 बार इस जाप को कर लीजिए, ज़्यादा नहीं तो 108 बार कर लीजिए, लेकिन करिए ज़रूर। आज ये मौनी अमावस्या, आप देखिएगा ये छोटे-छोटे उपाय करिए, किसी भी प्रकार का कष्ट आपके ऊपर क्यों ना आ रहा हो, लेकिन आज ये छोटे से उपाय करने से आप देखेंगे कि आपके बंद रास्ते जो नहीं खुल रहे थे, आपका दिमाग बिल्कुल ब्लॉक हो गया था, आपको समझ नहीं आ रहा था, लेकिन आप देखेंगे कि आपको इसका परिणाम बहुत ही उत्तम मिलेगा। उपाय बहुत छोटे हैं लेकिन इसका परिणाम बहुत उत्तम मिलेगा। 108 बार आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करिए। फिर हाथ जोड़कर आप अपने पितरों से माफ़ी मांगिए कि अगर आपसे जाने अनजाने कोई गलती हो गई है तो वो आपको क्षमा करें, और अपने सुंदर सुखद भविष्य की कामना ज़रूर करिए उनसे और उनका आशीर्वाद ज़रूर प्राप्त करिए। बहुत छोटी-छोटी चीज़ें बता रही हूँ करने के लिए, लेकिन ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको बहुत कुछ बड़ा-बड़ा दिला सकती हैं।
इसके बाद आपको दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके बैठना है, क्योंकि जब आप जाप करेंगे तो आपका मुख पूरब की तरफ होना चाहिए। जब आपका जाप कंप्लीट हो जाएगा फिर आप दीपक जलाएंगे। दीपक जलाने के बाद जब आप दीपक जलाएंगे तब आपका मुख दक्षिण की तरफ होना चाहिए, क्योंकि पितरों का वास हम दक्षिण की तरफ कहते हैं। तो जब आप पितरों का स्मरण करेंगे तो दक्षिण दिशा की तरफ आपको मुंह करना है और दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके आपको ज्योत जलानी है। घर के मुख्य द्वार पर भी आपको पीपल के वृक्ष पे आप सुबह जोत जला कर आएंगे, पीपल के वृक्ष पे आपको शाम को भी जोत जगानी है, लेकिन घर के मुख्य द्वार पर आप शाम के समय जब दो बेला मिल रही होंगी तब आप शाम के समय अपने पितरों के नाम का दीपक ज़रूर जलाएंगे। और वो भी आपको अपने घर के गेट, मेन गेट के बाहर पितरों के नाम का दीपक कभी भी घर के अंदर नहीं जलाना चाहिए, घर के बाहर जलाएंगे और वो भी दक्षिण दिशा की तरफ जलाएंगे। मौनी अमावस्या के दिन गाय को हरा चारा खिलाना बहुत ही उत्तम माना जाता है। गाय को तो आप कभी भी चारा खिला लीजिए, लेकिन जो खास दिन होते हैं ना, कहते हैं उन खास दिनों पे भी अगर आपने उपाय कर दिया तो उसका फल आपको शायद जो रोजाना करने से नहीं मिल रहा वो एक दिन करने से मिल जाता है, लेकिन वो एक दिन डिपेंड करता है कि वो खास है या नहीं है। आटे में आप थोड़ा सा तिल मिलाकर रोटी बनाइए और आज के दिन गाय को ज़रूर खिलाइए। ये तिल वाली रोटी, ये उपाय के तौर पे मैं खास तौर से उन लोगों के लिए बोल रही हूँ जिन लोगों के ऊपर कर्जे की स्थिति बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। अगर आपको लग रहा है कि आपके ऊपर से कर्जा खत्म नहीं हो रहा है, नाम ही नहीं ले रहा है, तो आज इस मौनी अमावस्या पर आप आटे में तिल मिलाकर, आप पूछेंगे तिल कौन से तिल, आपको दोनों मिलाने हैं, ब्लैक वाले भी और वाइट वाले भी। आटे में तिल मिलाकर आप रोटी बनाइए और रोटी बना कर के आप बड़ी सी रोटी बनाइए, रोटी बना कर के आप इस मौनी अमावस्या पर गाय को खिलाइए। ऐसा करने से आप देखेंगे कि अगर कर्जे की स्थिति बहुत लंबे समय से बनी हुई है तो वो आपकी खत्म हो जाएगी। ऐसा करने से आपके घर परिवार में सुख शांति भी ज़रूर बनेगी। शाम के समय जब आप दीपक जलाएंगे अपने घर के मेन गेट के बाहर दक्षिण दिशा की तरफ, फिर आप अपने घर के अंदर बैठकर महामृत्युंजय मंत्र का पाठ करेंगे। ज़्यादा नहीं तो 108 बार कर लीजिए, लेकिन जाप आज मौनी अमावस्या पर ज़रूर करिए। मौनी अमावस्या के इस पावन मौके पर ये छोटे-छोटे उपायों को अगर आप करते हैं तो आप देखेंगे कि पापी ग्रहों का नाश आप खुद ही कर लेंगे। आपको आरोग्य और धन की प्राप्ति ज़रूर होगी। अब की बार मौनी अमावस्या पर एक महोदय नामक शुभ योग बन रहा है, इसीलिए ये उपाय और भी लाभकारी रहेगा आप लोगों के लिए। इसीलिए पहले तो मैंने आपको बता दिया था पहले वीडियो में क्या-क्या करना है, इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ खास उपाय जो आपको ज़रूर करने हैं। तो इस मौनी अमावस्या पर आप ये छोटे-छोटे उपाय कर कर अपनी ज़िंदगी को बहुत ही उत्तम बना सकते हैं। ये बहुत ही छोटे-छोटे से उपाय हैं जो आपने करने हैं और इनको अगर आपने विधि पूर्वक कर लिया तो आप देखेंगे कि ये मौनी अमावस्या का अवसर आपके लिए ढेर सारी खुशियाँ ज़रूर लेकर आएगा। तो आशा करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप LIKE ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि क्या पता आपकी दी हुई जानकारी किसके काम आ जाए। जय माता दी।